आगे इंपॉर्टेंट इवेंट जो है वो है 1909 का Minto Morley रिफॉर्म्स, ठीक है। अब ये Minto Morley रिफॉर्म्स जो है ये भी बहुत इंपॉर्टेंट इवेंट है और जो हमने देखा था 1906 के अंदर जो शिमला डेपुटेशन गया था, यानी शिमला वफ्द गया था कि भाई मुसलमानों को सेपरेट जो है वो इलेक्शंस का हक दिया जाए, तो Minto Morley मंटो साहब जो थे उन्होंने क्या कहा था कि जो नया एक्ट आएगा, ठीक है, एक्ट ऑफ 1909 भी से कहा जाता है, तो जो नया एक्ट आएगा उसके अंदर हम आपकी बातों को शामिल करेंगे, ठीक है। तो ये दो थे, एक जो है वो वज़ीर साहब थे मॉर्ले साहब, और मंटो जो है वाइसराय थे। तो ऐसे में क्या हुआ कि इन्होंने जो है मुसलमानों की डिमांड्स मान ली, यानी सारी तो नहीं, लेकिन ये सेपरेट इलेक्शंस की डिमांड मुसलमानों की कुछ सूबों के अंदर मानी, सब के अंदर नहीं मानी, ठीक है। तो ऐसे में जो है यानी शिमला डेपुटेशन जो है वो कामयाब हो गया और Minto Morley रिफॉर्म्स सामने आ गई हिंदुस्तान के लिए, जिसमें सेपरेट इलेक्शंस यानी कि जुदागाना इंतखाब का जो हक था वो मुसलमानों का मान लिया गया। और ये एक बहुत बड़ा ब्रेक थ्रू था इंडियन हिस्ट्री के अंदर, ठीक है, कि मुसलमानों को सेपरेट माना गया था। इससे पहले मुसलमान शोर तो कर रहे थे कि भाई हम सेपरेट हैं, लेकिन उन्हें माना नहीं जा रहा था, ठीक है। इसके अलावा इसके अंदर क्या हुआ जी, पावर्स जो है लेजिस्लेटिव काउंसिल की उसको बढ़ा दिया गया कि भाई अब वो अपने लिए लॉज भी बना सकते हैं, और इंडियन जो है उनको शामिल किया गया एडमिनिस्ट्रेटिव काउंसिल के अंदर, यानी तीन इंडियंस जो है उनको भी शामिल किया गया एडमिनिस्ट्रेटिव काउंसिल के अंदर। तो इस तरह से यानी Minto Morley रिफॉर्म्स जो है ओवरऑल जो है वो इंडिया के लिए काफ़ी अच्छी रही और ख़ास करके मुसलमानों के लिए जो है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रही ये Minto Morley रिफॉर्म्स, क्योंकि सबसे बड़ी डिमांड मुसलमानों की सेपरेट इलेक्शंस की वो यहाँ पे मान ली गई थी, ठीक है। तो ये भी इंपॉर्टेंट इवेंट था।